हाल ही में सूप्रिम कोट ने राजी सरकार को सेस्टी आरक्षन में क्रीमी लियर बनाने की अनुमती दी है इस फैसले का मकसद सबसे ज़ादा जरूरत मन लोगों को आरक्षन देने की प्रात्मिक्ता देना है लेकिन अलग-अलग सामाजी और राजनेतिक संगचनों ने इसका कड़ा विरोध किया है भारत बंद का स्पी, बीस्पी और आजाद समाज पार्टी में समर्थन किया समाजवादी पार्टी के पदधिकारी, कारेकरता और नीता भारत बंद में हिस्सा लेंगे वही कॉंग्रेस, RJD, JMM समेट कई पार्टीों ने भारत बंद कर समर्थन किया भारत बंद को देखते हुए जैपूर समेट राजस्थान के चार जिलों में स्कूल बंद रहेगा बीस्पी लखनव में प्रदर्शिम करेगी तो तुप्रिम कोट के फैसले के विरोध में भारत बंद किया गया है अरक्षर में कोटे में कोटे का विरोध यहां पर किया जा रहा है तो जो क्रीमी लेयर इसमें बनाई गई उसका कड़ा विरोध कड़ा एतराज राज रताया गया है भारत बंद का अलान किया क्यों गया है वो भी लगातार हम आपको बता रहे हैं क्या क्या मांगे हैं जो फैसला है उसके आधार पर क्या क्या मांगे इन पार्टियों की ओर से रखी गई है जो पार्टियां इस विरोध का समर्थन कर रही है तो मायवती ने भी ट्वीट किया है सोशल मीरिया साइट एक्स पर इसे लेकार भारत बंद को बी एस पी ने समर्थन किया है और लोगों से शान्ति पुर्वक तरीके से विरोध करने की अपील उन्होंने की है कहा है कि बीजेपी, कॉंग्रोस और अन्य पार्टिया आरक्षन विरोधी शडेंतर रच कर इसे निश्प्रभावी बना कर खत्म करना चाहती है क्रीमी लेर को लेकर सुप्रेम कोट की निर्णई के खिलाफ लोगों में रोश है उन्होंने कहा कि ऐसी एस्टी के साथ ही ओवीसी समाज को भी आरक्षर का समविधानिक हक मिला इन वर्गों के सच्चे मसीहा बाबा साहिब भीमराव अमबिटकर के अनवरत संघर्ष का परिणाम है जिसकी अनिवादिता और समविधन श्रीता को भाजपा कॉंग्रेस और अन्य पार्टिया समझ कर इसके साथ कोई खिलवार ना करे अखिले श्रादव ने भी से लेकर कहा है कि आरक्षर की रक्षा के लिए जन आंदोलन एक सकारात्मग प्रियास है ये शोशित वंचित के बीच चेतना का नया संचार करेगा और आरक्षर से किसी भी प्रकार की छेड़खानी के खिलाफ जन शक्ति का एक कवच्च सावित ह शांति पुर्वक तरीके से आंदोलन लोकतांत्विक अधिकार होता है बाबत साहिब भीम्रावंबेटकर जी ने पहले ही आगा किया था कि समिधान तभी कारगार सावित होगा जब उसको लागू करने वालों की मन्शा सही होगी सतसीन सरकारे जब धोखा धड़ी घपलों घुटालों से समिधान और समिधान द्वारा दिये गए अधिकारों के साथ खिलवार करेगी तो जनता को सड़कों पर उतरना होगा जन अंदोलन बेलगाब सरकार पर लगाम लगाते हैं चलिए सीधा रूख करते हैं सारनपुर से देवेश त्यागी हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं गाजियाबाद से अमित राणा हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं अयुद्या से निमिश्को स्वामी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं सबसे पहले रुक करते हैं गाजियाबाद का अमित राना के पास चलते हैं अमित गाजियाबाद में कितना असर दिख रहा है भारत बंद का जो एलान किया गया है और कई पार्टियों का समर्थन इसे मिल रहा है बसपा का भी समाजवादी पार्टी का भी शीनिम आपको बताना चाहूंगा अनुसी जाती जन जाती को लेकर जैसे ही करीमी रक्षन को लेकर सुप्रियम कोर द्वारा एक फैसला सुनाया गया उसके बाद से ही तमाम जो संगठन है उन्होंने इस बात का विरूत करना शुरू कर दिया आपको सबसे एहम चीज बताना चाहूंगा कि सबसे एहम चीज में अपने जो राजिति के दल है वो अपनी राजिति के रोटिया सेकना चाह रहे हैं अगर भाद बंद की में बात करूँ आज सुबह से ही यहां पर ऐसा कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है पहुचेंगे और अपना ग्यापन देंगे लेकिन बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि मानने सुप्रीम कोड द्वारा जिस तरीके से कहा गया कि क्रीमी लेर को इसमें नहीं शामिल किया जाएगा कि इसमें अत्री पिछड़ी हैं और कुछ जाती ऐसी हैं जो काम भी कुछ पिछडे वक्त का अभी भी करती हैं तो उनको लेकर अरक्षन की बात कहीं जो करीमी लेर में आते हैं रेखर एक वर्ड़़् अपने आपको बताता है आपको खुद ही बता देता है कि करीमी लेर की यही था जिसको लेखर सुप्रीम कोड़ द्वारा फैसला लिया गया ले अगर बात की जाए मार्केट की तमाम मार्केट खुली हुए है अगर बात की जाए सठिकों फेरो के चलने आए लोगं की तमाम लोग अपने और दफटरों के तरफ जी मैं आपको पताना चाहूंगा सुप्रिंग कोट के जो फैसला है उसके विरोध में रिपक्सी पार्टियों ने ये भारत बंद का आववान किया था और यहां सार्पु में बंद का कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि सुपे के 9 बच चुके हैं और यहां मार्क बिल्कुल तो यहां पर कोई असर नहीं है भारत बंद का मुझे लगता है कि लोगों को इस द्वारे में जानकारी भी नहीं होगी कि आज कोई इस तरह का भारत बंद का आलान किया भी गया है यही वज़ए कि जानतर दुकाने खुली दिख रही है जैसा कि देवेश्ट न यहां भारत बंद का कोई भी अश्र नहीं दिख रहा है पहले तो सबसे मैं अपने घर बैठ्यों दर्शकों को एक तश्वीर दिखाना चाहता हूं यह राम नगरी का सबसे क्रीमी इलाका है यह वो रोड है यहां से राम जलम हूम और कनकभॉन हनमान गढ़ी इसको भक्ति पतका जाता देखिए यहां पर श्रदालमू की आमत सुबा से ही है और लगातार यह आपको मार्केट खुलती दिख रही होंगी देख लीजे जो अध्या की रौनक है जो खुर्चूर्ती है वो साफ नजर आ रही है राम नगरी में चाहे नीजी संस्थान हो सरकारी स्कूल हो सरकारी दफ्तर हो या फिर बाजार हो सभी खुले हुए हैं राम नगरी अपने राओं में बाकाइदा चलती चली जा रही है मास सर्यू के तट पर बसी यह नगरी आप विश्वास मानी यहां अरच्छरत अभी तक कहीं कोई भी यह कहा जा सकता है कि कि किसी को खबर भी है ऐसा भारत बंद की कुछ ऐसा कुछ यहां पर साफ नहीं दिखा फिलाल नौ बजे से जादा का समय हो चुका है और अधिया धीरे-धीरे मार्केट है वो खुल गई है लोग अपने गंतव्यों पर जा रहे हैं और लगातार जो स्रद्धालू है वो दरसन पूजन कर अप इसको लेकर कि विपर्च प्रयासरत था जैसे भी बता रहे थी कि अखलेजी का भी चूट है इसके अलावा मायावती ने भी चूट किया तमाम जो यह लोग है इनके जो आवहान है बंदी का या इसकी जो सफलता फिलाल आयोध्या में नहीं दिख रही आयोध्या अपने र